शर्मा एक बार पुनः नए वीडियो के साथ। आज हम अपना दूसरा अध्याय शुरू करेंगे, जिसका नाम है संघर्षकालीन भारत। संघर्षकालीन भारत में सबसे पहले हम देखेंगे पृष्ठभूमि कि भारत पर अब लगातार विदेशी आक्रांताओं ने आक्रमण किए और भारत ने हमेशा इसका सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया। वैसे तो देखें तो हम मानते हैं कि अमर खलीफा के समय छः सौ छत्तीस ईस्वी में अरबों द्वारा पहला अपना समुद्री आक्रमण हुआ था, जो मुंबई के ठाणे में हुआ था। ठीक है, लेकिन ये ऐसे लगातार जैसे सिंध की ओर से बंदरगाह पर अरबों के आक्रमण होते रहे, लेकिन अरबों का जो आक्रमण है वो ज़्यादा करके अपने सिंध भी हो रहा था, क्योंकि अपने पश्चिम में सिंध पड़ता है और ये अरब है, ये पश्चिम की तरफ से आ रहे थे। लेकिन जो सबसे ऑथेंटिक जिसको मानते हैं वो है 1712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण, जिसने सिंध के राजा दाहिर पर हमला किया था। चचनामा एक पुस्तक है, इसमें उल्लेख है कि गैर मुस्लिमों, मतलब गैर मुस्लिम मतलब हिंदुओं ने या इस सिंध के राजा दाहिर ने दृढ़तापूर्वक मुकाबला किया था। उसके बाद क्या है कि ये जो सिंध के राजा है वो बहुत बहादुरी और दृढ़ता से लड़े थे, लेकिन शुरुआत में क्या होता है, इस्लाम की फौज पूरी तरह घबरा गई थी। लेकिन संयोगवश एक तीर है वो हाथी के जो ऊपर सवार थे राजा दाहिर, उनके सीने में लग गया था और जिससे उनकी मृत्यु हो गई थी। इसके बाद भारत पर मोहम्मद गजनवी में गजनवी ने आक्रमण किया था। मोहम्मद गजनवी ने कश्मीर के जो शाही शासक थे जयपाल और आनंदपाल, उनके साथ उनका महत्वपूर्ण संघर्ष भी हुआ था। सबसे पहले ये मोहम्मद गजनवी ने कश्मीर पे के शासक थे जयपाल और आनंदपाल, उन पर आक्रमण किया था। उसके बाद हम देखते हैं कि मोहम्मद गजनवी भारत इसमें कई आक्रमण किए थे और भारत की आकूत धन संपदा लूट कर ले गया था। इसका उद्देश्य धन संपदा लूटना था, ये भारत में अपना साम्राज्य स्थापित नहीं करना चाहता था। उसके बाद आता है मोहम्मद गोरी। तो हमने देखा था कि तराइन के दो युद्ध होते हैं, ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में, जिसमें प्रथम युद्ध में ये मोहम्मद गोरी या पृथ्वीराज चौहान के हाथों से पराजित हो जाता है। ठीक है, और उस इस जो द्वितीय युद्ध है इसमें वो पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना लेता है। अब इन सब बातों से क्या जाहिर होता है कि भारत पर मुस्लिम आक्रमण लगातार होते रहे और 1206 में भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना हुई थी। और 1206 का जो काल है और यहाँ से 1526 तक का काल है वो भारत में मुस्लिम शासन का काल माना जाता है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे सल्तनत काल। सल्तनत काल है उसमें दिल्ली सल्तनत पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले सल्तनत काल में आता है गुलाम वंश। तो गुलाम वंश है वो उसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, इसकी नींव डाली थी। यह मोहम्मद गोरी का दास था, दास मतलब गुलाम था, इसलिए इस वंश का नाम गुलाम वंश पड़ा। और ये 1206 में शासक बना था।
और इसे लाख बख्श भी कहा जाता है, मतलब ये लाखों का दान देने वाला था, लाखों बख्शिश देता था, इसलिए इसको लाख बख्श भी कहा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी, इसकी राजधानी थी लाहौर और उसने कुतुब मीनार की पहली मंजिल का निर्माण करवाया था। उसके बाद इसकी मृत्यु हो गई थी और शेष भाग वो इसका उत्तराधिकारी था इल्तुतमिश, इसने पूरा करवाया। और 1210 ईस्वी में चौगान खेलते हुए घोड़े से गिरने से इसकी मृत्यु हो गई। चौगान एक खेल होता है जो घोड़े पे बैठ के खेला जाता है, जिससे गिर गया था और मृत्यु हो गई। अजमेर में अपने ढाई दिन का झोंपड़ा यह कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो शासक बना था वो था आराम शाह, लेकिन यह सिर्फ आठ माह के लिए इसने शासन किया था और बाद में इल्तुतमिश शासक बना था। तो इल्तुतमिश है ये इसका कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद था और इसका उत्तराधिकारी भी था और इसे मुस्लिम साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता भारत में। 1211 से 1236 ईस्वी तक इसने शासन किया और दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया। देखो, ऐबक ने लाहौर को बनाया था और इसने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया। यह इल्बरी वंश का तुर्क था। वह बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति पहली बार इसने प्राप्त की थी। 1226 में इसने रणथंभौर जीता और 40 सरदारों का एक गुट बनाया था जिसे कहते हैं तुर्क चहलगामी। इसने जो एक दल बनाया था जिसमें तुर्क सरदार शामिल थे। इसके बाद ये जो रुकनुद्दीन फिरोज शाह बनता शासक थोड़े से समय के लिए, लेकिन रुकनुद्दीन जो फिरोज शाह है उसकी हत्या के बाद जो इल्तुतमिश की पुत्री थी, ठीक है, ये रुकनुद्दीन फिरोज शाह है, ये इल्तुतमिश का पुत्र था, इसकी हत्या कर दी थी। बाद में जो तुर्क अमीर थे इसने क्या किया था, रजिया सुल्तान को शासक बनाया। ये पहली मुस्लिम महिला है भारत की, रजिया सुल्तान, ध्यान रखना, पहली मुस्लिम महिला। रजिया ने पर्दा प्रथा त्याग दिया, वह पुरुषों के समान कुबा जिसको कोट बोलते हैं, वह कुल्ला जिसको टोपी पहनने लगी। रजिया ने जो अल्तुनिया था, अल्तुनिया से विवाह किया रजिया ने, परंतु 1240 ईस्वी में इन दोनों को मार दिया था। और इसने ये एक व्यक्ति था मलिक जलालुद्दीन याकूत, जो एबिसीनिया का निवासी था, उसको अमीर आखुर, आखुर मतलब अश्वशाला का प्रधान नियुक्त किया, जिससे क्या हुआ था कि जो तुर्क लोग थे अमीर, वो सारे इससे नाराज हो गए जब इसको मारा था। इसके बाद शासक बनता है बलबन। बलबन बनता है बारह सौ पैंसठ से बारह सौ छियानवे में, ठीक है। ये बलबन कौन था? अभी हमने पढ़ा था कि कुतुबुद्दीन ने एक चहलगामी चालीस सरदारों का एक दल बनाया था, उस दल में भी एक सरदार था उसमें।
और ये बारह सौ पैंसठ ईस्वी में गद्दी पर बैठा। इसका बचपन का नाम था उलुग खां, कई बार पूछ लेते हैं, जो चहलगाम में उसका सदस्य था। और मंगोल आक्रमण का सामना करने के लिए उसने दीवाने आरीज विभाग को पुनर्गठित किया। बहुत पर पूछते हैं कि मंगोलों के आक्रमण के लिए इसने कौन सा विभाग बनाया था, तो वो है दीवाने आरीज। उसके बाद उसने एक सिजदा और पाबोस की प्रथा प्रारंभ की। वो क्या होता है कि सम्राट के सम्मुख हम झुककर उसके पैरों को चूमते हैं, वो है सिजदा करना। और एक ईरानी त्यौहार था नवरोज़, वो ईरानी त्यौहार भी उसने मनाना शुरू किया था। ठीक है, इसने लोह और रक्त की नीति अपनाई। उसमें क्या होता है कि पुरुषों को तो मार दिया जाता था जो इसका कहना नहीं मानते थे या गुलामी स्वीकार नहीं करते थे, और बच्चों और स्त्रियों को ये गुलाम बनाया था। इसके बाद इसका राजत्व सिद्धांत बहुत प्रसिद्ध है। इसने कहा था ईश्वर का प्रतिनिधि है राजा पृथ्वी पर, और उसका कहना मानना सबका कर्तव्य है। इसके दरबार में एक कवि रहता था जिसका नाम था अमीर खुसरो। ठीक है, और बलबन है, उसने दरबार में बहुत कठोर अनुशासन अपनाए थे, ये ध्यान रखना था, बहुत कठोरता से इसके जो अनुशासन थे। जैसे कानून व्यवस्था को सुव्यवस्थित करने के लिए उसने क्या किया था, चोर डाकुओं का दमन करना शुरू कर दिया था। और जो जितने भी राजपूत जमींदार थे, उनके जो शासन विद्रोही थे, जो शासन के प्रति विद्रोह कर रहा था, उनको भी उसने कुचलना शुरू कर दिया था। और गुलाम वंश का जो अंतिम शासक था उसका नाम है शमसुद्दीन क्यूमर्स। तो ये था अपना गुलाम वंश, जिसमें हमने ये कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और बलबन का पढ़ा था। अगले अध्याय में खिलजी वंश का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।